तो चौमासाने लेने सौथी मोटा समाचार केरण माँ चौमासानी दस्तक देश माँ चौमासानी दस्तक जुवा मड़ी रही शे केरण आने पुर्बोत्तर एक साथे पहुंची चौमासू समय करता वहलू बैटू चे देश माँ चौमासू सामानी रिते एक जुने वैसे चे देशमा चौमासू आवखते में महीना माज देशमा चौमासारी दस्तक जुवा मड़ी रही छे गुजरात मां 12 जुन्नी आसपास 24 से चौमासू हववमान विभागे चौमासा अंग्या आगाही करी छे देश मां चौमासा ए बिधीवत रिते एंट्री करी दिधी छे गुजरात मां 15 जुन्नी आसपास 24 जौमासू 22 शे के छे 30 में को केरला के उपर मांसून आंसेट हो गया है और साथ में ही most part आप नार्थ इस्ट इंडिया को और जो गुजरात के लिए जो मांसून आंसेट प्रोग्रेस की नॉर्मल डेट है वो 15 जुन यानि 15 जुन के आसपास गुजरात पे मांसून प्रोग्रेस करेगा आकरी गर्मीवां मणशे गुजरातियोंने मोटी राहत फुकाशे तेज पवन गर्मी मांधी आंशिक राहत मणशे 32 सुधी गुजरातमां फुकाशे तेज पवन राजिना चार जिलामां तर अधी वंटुर्णी पन आगाही छे बनास कांठा पाटन कच तुरिंद नगर माटे आगाही करवा मावी छे तो 25-30 किलो मेंटर नी जड़ पे फुकाई शके चे पवन शिला 24 तलाक मां गुजरत मां सौती वदू 32.8 डिगरित आपमान अम्दावात मां नोंधायो छे आज कल और परसो के लिए स्ट्रांग बेंड सर्फेस बेंड प्रिवेल करेंगे पूरे गुजरत रीजिन के लिए और जिसकी उसकी स्पीड होगी 25-30 किलो मिटर पर आवर की और सौराष्ट कच और पाटन सुरेंदर नगर और बनास कांठा के लिए टेश्ट स्टार्म की वार्णंग दी गई है आने वाले तीन दिनों के लिए यानि आज कल और परसों के लिए और मैक्सिम्ट टेम्परेचर स्क्राइब करेंगे तो एहमदाबाद और गांधी नगर में जो मैक्सिम्ट टेम्परेचर यह वह वह आँ म्धाबाद का 42.8 और गांदीनगर का 42.5 डिगरीशल्चर्चर्स मैक्सम टेंपरेचर्य रियलाईज हुए और जो फुरकास दिया जा रहा है एमदाबाद और गांदीनगर के लिए मैक्सम टेंपरेचर का ओपुरकास के लिए दिया जा रहा है तो हववान विभागे आंधी साथे वर्सादनी आगाही व्यक्त करता दक्षिर ना दर्या किनारे करंट जुवा मड़ी रहो छे वहिवटी तंत्रे वलसार ना तिथलना दर्या किनारे आवता प्रवासियोंने दर्या किनारे नीचे उतरवानी मनाई फर्मावी छे आगामी समय मा दर्यों तोफा नी रहवानी शक्यता ने आगाही ने पगले जिला वहीवटी तंत्रद्वारा निड़े लिवायो छे दर्या किनारा विस्तार मा साहीट किलोमीटर थी वदू जड़ पे पवन फुकावानी शक्यताओ व्यक्त करवा मावी छे पर कोई पाणी मा उत्रे अने कोई गटना दूर गटना न बने एकला माटे फ्रिक्वेशन ना भाग रूपे थीने आपने बंद करायी उचे तो केरण मा चौमासानी दस्तक गुजरात मा अस्तर जुपा मडे गुजरातना दर्या काठा पर तेच पवन फुकावानू शरू थैुचे डुमस ना दर्या कांठे भारे पवन फुकावान शरू थयू छे 40 किलोमेटर नी जड़ पे फुकाई रहो छे पवन हवामान विभागना मते 5 दिवस सूरत नमसारी वलसाड मा वादरचाई वाता वरंड है शे आ साते शहर मा पड़ 20-25 किलोमेटर नी जड़ पे पवन फुकावानी शेक्यता छे 3 दिवस सुधी पवन उजो रहेती भी शेक्यता छे पवन ना कारणे गर्मी ओछी परंतु बफारा नी सिती यथावत जोवा मड़ी रही छे तो नवसारी मा हवमान विभाग नी आगाही न पगले बै बीच बंद करवा मा आविया छे राजमा आगामी पांच दिवस भारे पवन फुकावानी हवमान विभाग या आगाही करी हती आगाही करता नवसारी जिला वहीवटी तंत्र एलट है उछे दांडी आने उम्राट दर्या किनारों सहलानियों माटे तातकाली कसरती बंद करी देवा मावियो छे जोके वातावरणी असर दांडी दर्या किनारे पन जो आमडी हती दर्या मा करंठी नी साते भारे पवन पन फुकाई रहो छे सावचेती न भाग रुपे पूलिस बंदोबस्त गोठावा मावियो छे कोई अनिचने घटना न बने ते माटे वहीवटी तंत्र बाज नजर राकी रहो छे 26-2024 सुदी राजियमा भारे पवन फुकाई नी शक्यतारा रहो छे जिनने ध्यानमा राखी नै मेरबान कलेक्टर साहिबना आदेश मुझब जिला वहीवटी तंत्र द्वारा नवसारी जिल्नामा आवेल दांडी अने उभराट ना दर्याकी नाराव मा तके दारी ना भाग रुपे तातकाली कसरती बंद राखवा मा आवेल छे तो आकरी गर्मी मा जरे मानस पन त्राही माम पोकारे तेवी स्थिती उद्भवती होई शे तेवामा छोटा ओदेपूर्णा वन विभाग द्वारा वन्य प्राणियों नी रक्षा माटे अनोखी पहल हाथ धराई छे उन्हाडा नी काड़ जाड गर्मी मा जंगल मा आवीली नदियों औने नाडाओ सुकाई जता वन्य प्राणियों पड मुश्किली मा मुखाय हता तेरेवन विभागे एक रुट्रिम पाणी ना स्त्रोत मार्फते पाणी पूरु पाडवानी सुविधा करी छे छोटा ओदेपूर ना जंगल मा दिपडा, रीच, याड, नीलकाय सहीतना हजजारों प्राणियों अने पक्षियों वस्वाट करे छे तेरेवन विभागना प्रयासो थी छोटा ओदेपूर जंगल मा पाणी नी बावन कुंडियों मार्फते मुंगा प्राणियों माटे पीवाना पाणी ना स्त्रोत उभा कराया छे छोटा ओदेपूर मा सोती वधू दिपडा एंशिती वधू रीचनी साथे मोटी संख्या मा विविद वन्य प्राणियों नो वस्वाट छे त्यारे उनाडा नी कारज़ाड गर्मी मा वन्य प्राणियों माटे पाणी नी सुविदा आशिरवात समान निवडी छे विष्टी उपर आवेली छे आम वन्य विस्तार खुब बोटो होई अलग अलग जहां कुद्रती पोईट छे यनाथी जहां वन्य प्राणियों माटे पिवानी स्थकली वधू नापड एना माटे खुब व्यास्ता उभी करवा मावेली छे नहाल पाणी भरवानू चालो अने घणा बदा जे मन्य जीवो अचे पाने पीता नजरे जोवित आई आए आशे एक तरफ कारज़ाड गर्मिय ने बदलाता वातावरना लिधे पाक ने नुकसान थायू छे तो मिजी तरफ राजकोट जिलाना धोराजी पंथक मा अनेक चेकडेमों बिसमार हालत माँ छ खेडुतो नहीं तने खासकरी ने खेती माटे पाणी नो संग्रह करवा सरकार्याने एक चेकडेमों बनावाया हता त्यारे एक खेडुतो ने पन आशा हती कि चेकडेम माँ चौमासामा वर्सादना पाणी नो संग्रह थाशे परन्तु बिसमार हालत माँ पडेला चेकडेम सब्सक्राइब करें तूटी जासे पानी नहीं सब्सक्राइब नुक्सान जाइए पानी नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब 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 अगर जैसा आपने बताया कि पब्लिक एरिया में नहीं है तो मैं उसको सुनिश्ची जरूर कराऊंगा कि पब्लिक एरिया में पानी पीने की विवस्ता हो जाएए तातने सतावी रहोचे मगरोंनो त्रास पन कैम करी रहोचे तंत्र आँखाडाकान बडोद्राना करजन मा सर्वाडा गामना खेडूतो सतत भाईनी परिस्तिती मा पोताना जीवना जोका में खेती अने पशुपालन करवा मजबूर मनी आचे सर्वाडा गामनी ढाडर नदी मा मगरोंनो सामराज आवेलू छे पन दर्रुज घरेती खेतर जती वकते खेडूतो ने मगरोंनो सामनो करवा